गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome my blogs आपका संजू में। दोस्तों आज 14 अप्रैल एक बहुत ही अच्छा और ऐतिहासिक दिन है। आज Baba Saheb अंबेडकर की 133वीं जयंती मनाई जा रही है और आज पूरे भारतवर्ष में ही उनकी जयंती को हर्षोल्लास से मनाया जा रहा है। Baba Saheb अंबेडकर के बारे में जितना हम सुने हैं उससे भी शायद ज़्यादा ही गुना उनके बारे में लिखा गया होगा। उन्होंने खुद ने संविधान बनाने में इतना अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। उन्होंने बत्तीस डिग्री डिप्लोमा ले रखे हैं दोस्तों, सोचने वाली बात है। आज से सौ साल पहले ऐसे विपरीत हालातों में रह के जो व्यक्ति इतना कुछ कर सकता है, सोचिएगा उनके पास कितना नॉलेज होगा। संविधान बनाने में जो उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है उसके बारे में भी हम दोस्तों देखते हैं। जो अपनों का अधिकार मिला है, उन्होंने सबके लिए जो किया है वो बहुत ही अतुलनीय है। और आज Baba Saheb अंबेडकर की जो जयंती मनाई जा रही है, इसी के उपलक्ष्य में दोस्तों आज मैं सबके लिए एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूँ। जो भी मेरे दोस्त जो भी एसएससी बैंक क्लर्क रेलवे की किसी भी पोस्ट की अगर तैयारी कर रहे हैं तो मैं उनके लिए आज से ए, मेरा टेस्ट बुक फ्री है, तो आप वहाँ पर जाके किसी भी एग्ज़ाम का टेस्ट दे सकते हैं। अगर आपको किसी भी एग्ज़ाम का सब्जेक्ट का अगर आपको नोट्स चाहिए तो वो भी फ्री है आज से। और अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट नोट्स के अलावा आपको अगर वीडियो देखना है तो मेरी आईडी है, वहाँ जाके आप अपना किसी भी एग्ज़ाम वैकेंसी के बारे में आप डिटेल से देख के और वहाँ से आप वीडियो भी देख सकते हैं दोस्तों। तो Baba Saheb अंबेडकर की जयंती के लिए आज मैं बहुत ही खुश होकर आप सबके लिए ऐसा कह रहा हूँ कि आप भी दोस्तों पढ़िएगा लिखिएगा, कल को आपको भी जॉब ज़रूर मिलेगी दोस्तों। और Baba Saheb अंबेडकर के लिए मैं दो लाइन ज़रूर कहना चाहूँगा कि कुछ तो खास होगा Baba Saheb अंबेडकर में भी, वरना दुनिया यूं ही दीवानी नहीं होती उनके नाम में भी। आज ही भारत में नहीं विदेश में भी उनके नाम का जो चर्चा चलती है, नाम चलता है। कोलंबिया यूनिवर्सिटी में उन्होंने जो पढ़ लिख के जो अपना नाम किया था, और वहीं अमेरिका में भी उनके नाम से अभी तक की सबसे ऊंची स्टेचू लगाई गई है। पिछले साल हैदराबाद में 125 फीट की ऊंची स्टेचू बनाया गया था और इसी साल विजयवाड़ा हैदरा आंध्रा में भी 206 फीट ऊंची उनका प्रतिमा बनाई गई है। तो दोस्तों उनकी जो उपलब्धियां हैं जितनी गिनी जाए उतनी ही कम है। तो मैं पुनः आप सबको Baba Saheb भीमराव अंबेडकर की जयंती पर सादर प्रणाम करता हूँ, आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। आपका संजू। और दोस्तों मुझे भी बाबा ही बोलते हैं तो मैं भी अपने नाम के पीछे संजू बाबा ही लगाता हूँ दोस्तों। ये आप सबका प्यार और प्रेम है। तो धन्यवाद दोस्तों। Baba Saheb अंबेडकर की जयंती पर पुनः जय भीम, जय भारत, जय संविधान। Thank you दोस्तों।